डियर स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम Bearing के क्वेश्चंस को solve करेंगे। Bearing के क्वेश्चंस में सबसे पहले हम देखते हैं कि एओसी, एओसी होता है एंगल ऑफ कन्वर्जेंस, इसको बोलते हैं हम एंगल ऑफ कन्वर्जेंस, यानी कि ट्रू नॉर्थ से लेके और ग्रिड नॉर्थ के बीच की जो कोणात्मक दूरी होती है, जो एंगल बनता है, उसी को हम एओसी कहते हैं। एओसी का मतलब एंगल ऑफ कन्वर्जेंस, या फिर इसको हम समवाय कोण भी बोलते हैं, समवाय कोण, या फिर इसको ग्रिड अभिसरण भी बोलते हैं। इसके बाद है एमवी, यानी कि मैग्नेटिक वेरिएशन। मैग्नेटिक वेरिएशन होता है ट्रू नॉर्थ से और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच की कोणात्मक दूरी। इसी प्रकार एलवी यानी कि लोकल वेरिएशन। लोकल वेरिएशन होता है ग्रिड नॉर्थ से और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच की कोणात्मक दूरी। अब इसमें देखने वाली बात यह है कि एंगल ऑफ कन्वर्जेंस और मैग्नेटिक वेरिएशन दोनों में ट्रू नॉर्थ कॉमन है। यहाँ पे जो है ट्रू नॉर्थ होगा और जो है एंगल ऑफ कन्वर्जेंस में ट्रू नॉर्थ और ग्रिड नॉर्थ होगा। एमवी में यानी मैग्नेटिक वेरिएशन में ट्रू नॉर्थ से मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच की कोणात्मक दूरी होगी और एलवी यानी लोकल वेरिएशन में ग्रिड नॉर्थ और मैग्नेटिक नॉर्थ, यानी इसका ग्रिड नॉर्थ और इसका मैग्नेटिक नॉर्थ, इन दोनों के बीच ही कोणात्मक दूरी होगी। अभी देखते हैं हमारे जो Bearing होती है वो चार प्रकार की होती है। कौन कौन सी Bearing? एक ट्रू Bearing, एक मैग्नेटिक Bearing, एक ग्रिड Bearing और एक कंपास Bearing। ट्रू Bearing जो होगी वो ट्रू नॉर्थ से नापी जाएगी। कहाँ से नापी जाएगी? ट्रू नॉर्थ से। मैग्नेटिक Bearing जो होगी वो मैग्नेटिक नॉर्थ से नापी जाएगी और ग्रिड Bearing जो होगी वो ग्रिड नॉर्थ से नापी जाएगी। इसके बाद जो कंपास Bearing होती है वो कंपास नॉर्थ से नापी जाएगी। ये कंपास Bearing कब बनती है? जब कंपास में आईसीई यानी कि इंडिविजुअल कंपास एरर या फिर एलएमए यानी कि लोकल मैग्नेटिक अट्रैक्शन, इस स्थिति में हमारी जो Bearing बनेगी वो कंपास Bearing बनेगी और जो नॉर्थ होगा वो कंपास नॉर्थ होगा। तो हमारी Bearing चार प्रकार की हैं, यानी कि एक ट्रू Bearing जो कि ट्रू नॉर्थ से नापी जाती है, तो ट्रू Bearing जो होगी हमारी ट्रू नॉर्थ से नापी जाएगी और ट्रू नॉर्थ क्या है हमारा पोल स्टार से लिया जाता है। इसके बाद जो मैग्नेटिक Bearing है वो मैग्नेटिक नॉर्थ से नापी जाती है और मैग्नेटिक Bearing किस में मापते हैं हम? कंपास से। इसके बाद ग्रिड Bearing, ग्रिड Bearing किस में? ग्रिड लाइंस यानी कि आपके मैप के ऊपर। तो इस प्रकार से हमारी चार Bearing है, true Bearing, magnetic Bearing, grid Bearing और compass Bearing। True Bearing true north से, मैग्नेटिक Bearing मैग्नेटिक नॉर्थ से, ग्रिड Bearing ग्रिड नॉर्थ से और कंपास Bearing कंपास नॉर्थ से। अब इसके हम कुछ क्वेश्चंस हैं उनको देख लेते हैं।
इसका क्वेश्चन नंबर वन, किसी मैप पर एओसी तीन डिग्री वेस्ट है। यहाँ पे लिखा है एओसी तीन डिग्री वेस्ट है। इस मैप पर किसी स्थान से एक मंदिर की Bearing 118 पड़ी गई है। इस मैप पर, यानी कि मैप पर कौन सी Bearing पड़ी जाती है? ग्रिड Bearing. तो ग्रिड Bearing दे रखी है इसने हमें 118 डिग्री। तो उस स्थान से मंदिर की ट्रू Bearing ज्ञात करो। तो हमें जो ज्ञात करनी है, फाइंड करनी है, वो ट्रू Bearing है। हमें केवल दो चीज़ दे रखी है, एओसी दे रखा है और ग्रिड Bearing दे रखी है। हमें ट्रू Bearing फाइंड करनी है। तो मैंने अभी बताया था आपको, जो एओसी हमारा होता है, एओसी होता है ट्रू नॉर्थ से और ग्रिड नॉर्थ के बीच की कोणात्मक दूरी, ये हमारा एओसी होता है। अभी इसमें ट्रू नॉर्थ जो होगा वो सीधा रहेगा। अभी ग्रिड नॉर्थ जो है या तो दाएँ जाएगा या फिर बाएँ। वो किस हिसाब से जाएगा, क्योंकि हमारा जो ईस्ट है वो दाएँ रहता है और वेस्ट क्या है, बाएँ रहता है। अब इसमें दिया है वेस्ट, तो वेस्ट किधर आ जाएगा, बाएँ। वेस्ट जो होगा, सपोज हम यहाँ पे खड़े हैं तो वेस्ट कहाँ होगा हमारा, बाएँ साइड में होगा। तो जो ग्रिड नॉर्थ है ये बाएँ की तरफ होगा। तो एओसी का डायग्राम बना लेते हैं हम, ट्रू नॉर्थ से लेके और ग्रिड नॉर्थ के बीच। तो ग्रिड नॉर्थ अभी वेस्ट बोल रखा है, तो वेस्ट का मतलब ये बाईं साइड चला जाएगा। तो यहाँ पे होगा ग्रिड नॉर्थ। तो ट्रू नॉर्थ से ग्रिड नॉर्थ के बीच की कोणात्मक दूरी क्या बोलते हैं हम, एओसी। ट्रू नॉर्थ हमेशा सीधा रहेगा, ग्रिड नॉर्थ या तो दाहिने रहेगा या फिर बाएँ रहेगा। वो दाहिने बाएँ देखना है हमने यहाँ से। ईस्ट बोलता है तो दाहिने साइड में रहेगा क्योंकि ईस्ट हमारा दाहिने होता है, और वेस्ट है तो बाएँ रहेगा। तो ये क्या आ जाएगा, बाएँ साइड। अभी इसकी जो Bearing है वो ग्रिड Bearing दे रखी है। तो ग्रिड Bearing मैंने अभी बताया था, ग्रिड Bearing ग्रिड नॉर्थ से नापी जाती है। तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट है या मंदिर है, तो इसकी Bearing कहाँ से नापी जाएगी, ग्रिड नॉर्थ से, यहाँ से और यहाँ तक, ऑब्जेक्ट तक, इस लाइन से, क्योंकि हमें ग्रिड Bearing दे रखी है तो ये ग्रिड नॉर्थ से नापी जाएगी। तो ये कितनी दे रखी है हमें, 118 डिग्री। और ट्रू नॉर्थ से ग्रिड नॉर्थ के बीच की दो कोणात्मक दूरी जो होती है वो एओसी होती है, एंगल ऑफ कन्वर्जेंस, जो कि हमारा कितना है, तीन डिग्री। ये कितना था हमारा, तीन डिग्री था। अभी इसमें पूछा है कि ट्रू Bearing क्या होगी, तो यहाँ से देख लेते हैं हम ट्रू Bearing. अभी देखने वाली बात यह है कि यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस है हमारा, जो Bearing है वो कितनी है, 118 है टोटल। और हमें ट्रू Bearing निकालनी है, तो ट्रू Bearing ट्रू नॉर्थ से निकाली जाएगी यहाँ से, यानी कि यहाँ से और यहाँ तक की।
इस पॉइंट से लेके और इस पॉइंट तक। तो टोटल 118 थी, हमें निकालनी है यहाँ से और यहाँ तक की। तो इतना जो हिस्सा है, यानी कि जो ये ए ओ सी है, ये क्या है इसमें से माइनस हो जाएगा, क्योंकि हमें तो सिर्फ यहाँ से और यहाँ तक की निकालनी है। हमें दी हुई थी यहाँ से लेके यहाँ तक की, और ये हमें पता है तीन डिग्री है। अगर इस टोटल में से मैं तीन डिग्री माइनस कर देता हूँ तो मेरी ये यहाँ से यहाँ तक की Bearing निकल जाएगी, जो कि हमारी क्या है, ट्रू Bearing होगी, क्योंकि इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक की Bearing क्या होगी, ट्रू Bearing होगी। अभी टोटल हमारा 118 डिग्री था, माइनस इसमें से मैंने तीन डिग्री माइनस किया तो कितना बचा, 115 डिग्री। अभी इसके ऊपर लिख देते हैं हम 118 क्या दे रखा है हमें, जीबी, तो यहाँ पे जीबी लिखेंगे, माइनस ये तीन क्या किसके बराबर है, एओसी के बराबर, तो यहाँ लिखेंगे एओसी। तो टीबी हमारा क्या आ जाएगा, जीबी माइनस एओसी, तो कितना है 115 डिग्री, यही इसका आंसर होगा। अब इसका क्वेश्चन नंबर टू, किसी मैप पर लोकल वेरिएशन चार डिग्री वेस्ट है, यानी कि एल we they रखा है हमें, लोकल वेरिएशन चार डिग्री वेस्ट है। एक स्थान पी से कंपास से किसी किले की Bearing 230 पढ़ी गई है। कंपास से कौन सी Bearing पढ़ी जाती है, मैग्नेटिक Bearing, जो कि 230 डिग्री है। क्या पूछ रहा है, तो स्थान पी से किले की ग्रिड Bearing बताओ, जी भी फाइंड करनी है। अभी हमें दे रखा है यहाँ पे एल वी, तीन चीज होती है मैंने बताया था, एक तो होती है ए ओ सी, एक होती है एम वी और एक होती है एल वी। तो यहाँ पर हमें एल वी दे रखा है, ये रहा एल वी। तो एल वी क्या होता है, लोकल वेरिएशन, यानी ग्रिड नॉर्थ से लेके, इसमें ग्रिड नॉर्थ क्या रहेगा, सीधा रहेगा, ग्रिड नॉर्थ से लेकर मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच की दूरी। अभी मैग्नेटिक नॉर्थ किधर आएगा, बाएँ साइड आएगा, क्योंकि यहाँ पे वेस्ट दे रखा है। तो मैग्नेटिक नॉर्थ कहाँ आएगा इसका, बाएँ साइड में, ये इसका मैग्नेटिक नॉर्थ होगा। अगर यहाँ पे ईस्ट होता तो ये दाहिने होता, यहाँ पे दे रखा वेस्ट, तो वेस्ट का मतलब बाएँ। कितना है ये, चार डिग्री। और एम बी यानी कि मैग्नेटिक Bearing दे रखी है 230 डिग्री। अभी मैग्नेटिक Bearing कहाँ से पड़ी जाएगी, मैग्नेटिक नॉर्थ से, यहाँ से, क्योंकि ये मैग्नेटिक नॉर्थ की लाइन है। तो यहाँ से लेके और ऑब्जेक्ट तक की जो डिस्टेंस है, दो Bearing है, वो कितनी है, 230 डिग्री। अभी क्या पूछा, ग्रिड Bearing. तो हम ग्रिड Bearing जब निकालेंगे तो यहाँ से लेके और यहाँ तक की निकालेंगे, इस पॉइंट तक की, जबकि हमें टोटल यहाँ से यहाँ दे रखी है 230। अगर मैं इस टोटल में से ये चार माइनस कर देता हूँ तो हमारा इतना निकल जाएगा, यहाँ तक का ये वाला हिस्सा।
ये चीज़ अगर मैं 230 में से माइनस कर देता हूँ चार, तो हमारी क्या निकल जाएगी यहाँ पे? जीबी, ग्रिड Bearing यहाँ तक ग्रिड नॉर्थ से नापी जाती है ग्रिड Bearing, तो हमारी यहाँ से यहाँ तक की जो Bearing है वो निकल जाएगी, क्योंकि टोटल 230 थी, इसमें से चार माइनस किया तो कितनी बची यहाँ से 226 डिग्री। यही हमारी ग्रिड Bearing होगी। तो ग्रिड Bearing बराबर हो जाएगी 230 यानी कि एम बी माइनस जो चार डिग्री है वो क्या है, एल बी। तो ये इसका जो आंसर होगा क्या होगा, 226 डिग्री, जो कि इसकी ग्रिड Bearing होगी। अब इसका क्वेश्चन नंबर थर्ड, एक मैप पर एओसी दो डिग्री तीस मिनट ईस्ट है, एओसी दे रखा है दो डिग्री तीस मिनट ईस्ट। इस पर किसी स्थान से मंदिर की ट्रू Bearing एक सौ पैंसठ डिग्री यानी कि टीबी दे रखी है ट्रू Bearing 165 डिग्री। उस स्थान से मंदिर की ग्रिड Bearing ज्ञात करो, यानी कि जीबी हमें फाइंड करनी है। एओसी क्या होता है? ट्रू नॉर्थ से लेके और ग्रिड नॉर्थ के बीच की। एओसी भी बताया था मैंने फर्स्ट में कि ट्रू नॉर्थ से लेके और ग्रिड नॉर्थ के बीच की दूरी। अभी ग्रिड नॉर्थ किधर जाएगा? ट्रू नॉर्थ तो सीधा रहेगा, ग्रिड नॉर्थ या तो दाहिने रहेगा या बाएँ रहेगा। अभी कहाँ रहेगा? क्योंकि ईस्ट है, तो ईस्ट हमारा किस साइड में होता है? ईस्ट हमारे दाहिने साइड में होता है। तो ये जो ग्रिड Bearing होगी यानी ग्रिड नॉर्थ होगा वो कहाँ रहेगा? दाएँ साइड में, क्योंकि यहाँ पे ईस्ट है। और ये कितना है? दो डिग्री तीस मिनट। टीबी दे रखा हमें एक सौ पैंसठ डिग्री। तो टीबी कहाँ से नापा जाएगा? ट्रू नॉर्थ से, यहाँ से लेके, ये ट्रू नॉर्थ की लाइन है, यहाँ से नापा जाएगा टीबी एक सौ पैंसठ डिग्री, यानी कि यहाँ से लेके और यहाँ तक की ऑब्जेक्ट ये है हमारा, ये कितना है? 165 डिग्री। टीबी दे रखी है तो टीबी यहाँ से लेके और यहाँ तक की नापी जाएगी। पूछा क्या है? जीबी फाइंड करो। तो जीबी हमें जब निकालनी है तो जीबी यहाँ से ली जाएगी ग्रिड नॉर्थ से, तो यहाँ से और यहाँ तक की जो Bearing है वो निकालनी है हमें। टोटल हमें पता है कि एक सौ पैंसठ डिग्री है, यानी कि अगर हम जीबी निकालते हैं तो टोटल यानी कि 165 ये टोटल है। इसमें से अगर मैं दो डिग्री तीस मिनट माइनस कर देता हूँ तो क्या निकल के आएगा हमारा जीबी, यानी कि दो डिग्री तीस मिनट। तो यहाँ पे लिख देना है जीबी बराबर 165 क्या है? टीबी माइनस दो डिग्री तीस मिनट क्या है? एओसी। दो डिग्री तीस मिनट किसके बराबर है? एओसी के बराबर है। तो यहाँ से जीबी निकल के आ जाएगी 165 में से दो डिग्री तीस मिनट माइनस करना है। अभी माइनस करने के लिए क्या करते हैं, जैसे 165 है तो इसको एक कम करके लिखना है, यानी कि 164 लिखना है, और जो एक डिग्री था उसकी जगह हम यहाँ पे 60 मिनट कर देते हैं।
165 को कैसे लिखना है? एक कम लिखना है, यानी 164 और जो एक डिग्री बचा उसकी जगह यहाँ पे 60 मिनट। अब इसमें से माइनस करेंगे दो डिग्री तीस मिनट, यानी कि दो डिग्री तीस मिनट। तो यहाँ से साठ में से तीस गया तीस, और यहाँ से बचा एक सौ बासठ। एक सौ चौंसठ में से दो गया तो एक सौ बासठ, यानी कि आपको डिग्री में से डिग्री माइनस करना है और मिनट में से मिनट माइनस करना है। तो ये बचा 162 डिग्री एंड 30 मिनट, यही इसका आंसर है। अभी क्वेश्चन नंबर फोर, किसी मैप पर लोकल वेरिएशन, यानी कि एल वी दे रखा है हमें तीन डिग्री तीस मिनट ईस्ट है, यानी कि लोकल वेरिएशन क्या है, तीन डिग्री तीस मिनट ईस्ट है। इस मैप पर, इस मैप के इलाके पर एक स्थान से पिकेट की Bearing सर्विस प्रोटेक्टर से 170 डिग्री। सर्विस प्रोटेक्टर से कौन सी Bearing नापते हैं हम? Grid Bearing. तो जी बी कितना दे रखा है, 170 डिग्री। तो इसकी क्या ज्ञात करनी है, मैग्नेटिक Bearing ज्ञात करो, एम बी ज्ञात करनी है यहाँ पे। एम बी क्या होगी? अभी हमें पता है कि जो लोकल वेरिएशन होता है वो आप, आपका ग्रिड नॉर्थ से लेके और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच होता है। तो ग्रिड नॉर्थ सीधा रहेगा और मैग्नेटिक नॉर्थ किधर जाएगा अभी, क्योंकि ईस्ट दे रखा है तो ये दाहिने साइड जाएगा। ग्रिड नॉर्थ से लेके और मैग्नेटिक नॉर्थ कितना है, तीन डिग्री तीस मिनट, यहाँ से लेके यहाँ तक ये तीन डिग्री तीस मिनट है। जीबी दे रखा है एक सौ सत्तर डिग्री, तो जीबी हमारा जो होगा कहाँ से नापा जाएगा, ग्रिड नॉर्थ से, यहाँ से। ये ग्रिड नॉर्थ की लाइन है तो ग्रिड Bearing ग्रिड नॉर्थ से नापी जाएगी। तो यहाँ से लेके यहाँ तक की जो Bearing है ये एक सौ सत्तर डिग्री है। तो क्या पूछा है, मैग्नेटिक Bearing फाइंड करो। तो मैग्नेटिक Bearing कहाँ से नापी जाएगी, यहाँ से नापी जाएगी, इस पॉइंट से यहाँ तक की Bearing. अभी आपको पता है कि यहाँ से जो टोटल है ये एक सौ सत्तर है। अगर इस एक सौ सत्तर में से मैं ये हिस्सा निकाल देता हूँ तो ये हिस्सा बचेगा, और ये हिस्सा कितना है आपका, तीन डिग्री तीस मिनट। तो इस 170 यानी कि इस टोटल में से ये हिस्सा अगर माइनस कर देते हैं तो ये हिस्सा बचेगा, तो हमें ये हिस्सा चाहिए मैग्नेटिक Bearing का। तो एम बी क्या हो जाएगा आपका, 170 डिग्री माइनस तीन डिग्री तीस मिनट। तो वही फॉर्मूला अपनाना जो मैंने अभी बताया था। 170 को क्या लिख सकते हैं हम, 169, एक कम करके लिखेंगे और एक डिग्री का यहाँ पे 60 मिनट लिखेंगे, तो ये 170 के ही बराबर होता है। इसमें से 3 डिग्री और 30 मिनट माइनस करेंगे तो यहाँ से 30 बचा और यहाँ से बचेगा 166 डिग्री, यानी कि एक सौ छियासठ डिग्री 30 मिनट, यानी कि एक सौ छियासठ डिग्री और 30 मिनट, यही आपकी मैग्नेटिक Bearing होगी। यहाँ पे लिख देना है एम बी बराबर 170 क्या है आपका, जी बी माइनस तीन डिग्री तीस मिनट क्या है आपका, एल बी। ये जो तीन डिग्री तीस मिनट क्या है आपका, एल बी। यहाँ पे लिख देना है कि ये किसके बराबर है।
ये इसका आंसर होगा। अब इसका क्वेश्चन नंबर फाइव, किसी स्थान पर एमपी यानी कि मैग्नेटिक वेरिएशन दिया हुआ है आपको तीन डिग्री पंद्रह मिनट ईस्ट है। यदि वहाँ स्थान पी से एक मंदिर की वास्तविक Bearing, वास्तविक Bearing यानी कि ट्रू Bearing 190 डिग्री है, तो एमबी बताओ। तो क्या बताना है हमें, एमबी क्या होगी होता है। एमबी कहाँ से होता है आपका, ट्रू नॉर्थ से और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच की दूरी होती है। तो यहाँ पे ट्रू Bearing दे रखी है, ट्रू Bearing कितनी होगी आपकी, ट्रू Bearing ट्रू नॉर्थ से नापी जाएगी, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी होगी या Bearing होगी ये आपकी ट्रू Bearing यानी कि 190 डिग्री। ट्रू Bearing दे रखी है ये वाली, तो ट्रू नॉर्थ से नापी जाएगी। अभी आपको क्या निकालनी है, मैग्नेटिक Bearing निकालनी है। तो पिछले वाले क्वेश्चन की तरह है ये बिल्कुल। तो मैग्नेटिक Bearing यहाँ से यहाँ तक की Bearing नापी जाएगी, यहाँ से यहाँ तक की। अभी आपको पता है कि टोटल आपकी 190 डिग्री है, उसमें से अगर मैं ये हिस्सा निकाल देता हूँ तो बचेगा कितना, ये वाला हिस्सा बचेगा ये। तो मैग्नेटिक जो Bearing होगी आपकी क्या हो जाएगी, 190 डिग्री माइनस इसमें से 3 डिग्री 15 मिनट माइनस कर देते हैं, ये आपकी एमबी होगी। अभी वही घटाने के लिए सेम प्रोसीजर है। 190 को क्या लिख सकता हूँ, एक सौ नवासी डिग्री और 60 मिनट, 190 को एक सौ नवासी साठ डिग्री और 3 डिग्री 15 मिनट इसमें से माइनस करना है। तो 60 में से 15 गया 45 और इसमें से बचा 6 8 1, यानी कि एक सौ छियासी डिग्री 45 मिनट, यही इसका आंसर होगा। 186 डिग्री 45 मिनट यहाँ पे लिख देना है। 190 क्या है आपका टीवी माइनस तीन डिग्री पंद्रह मिनट क्या है आपका एमवी। तो इसका जो एमबी होगा कितना होगा, एक सौ छियासी डिग्री पैंतालीस मिनट। Now question number six, एक मैप पर एमवी दो डिग्री पंद्रह मिनट ईस्ट है। यहाँ पर दिया हुआ है आपको एमवी दो डिग्री पंद्रह मिनट ईस्ट है और एओसी तीन डिग्री वेस्ट है। एओसी कितना है, तीन डिग्री वेस्ट है। इस मैप के इलाके में पी स्थान से किसी किले की एमबी यानी कि मैग्नेटिक Bearing दी है आपको 160 डिग्री। एमबी कितनी दी है, 160 डिग्री। तो सभी Bearing फाइंड करो। तो सभी Bearing क्या क्या होंगी, मैग्नेटिक Bearing आपको दे रखी है, एक तो ट्रू Bearing होगी और एक ग्रिड Bearing होगी। ये Bearing फाइंड करनी है हमें, दो Bearing जो होंगी यानी कि ट्रू Bearing और ग्रिड Bearing.
अब इसका डायग्राम बना लेते हैं। एम वी एम वी किस किस के बीच होती है? ट्रू नॉर्थ से और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच की दूरी। अभी मैग्नेटिक नॉर्थ किधर रहेगा? ईस्ट है तो दाहिने रहेगा, यानी कि ट्रू नॉर्थ से मैग्नेटिक नॉर्थ, ये आपका होगा एम वी। कितना होगा ये? दो डिग्री और पंद्रह मिनट। अभी जो आपका ए ओ सी होगा, ए ओ सी क्या होता है? एंगल ऑफ कन्वर्जेंस, यानी ट्रू नॉर्थ से और ग्रिड नॉर्थ के बीच की दूरी। अभी आपको ट्रू नॉर्थ तो ऑलरेडी दे रखा है, अभी क्या चाहिए आपको? ग्रिड नॉर्थ और चाहिए। तो ग्रिड नॉर्थ किधर जाएगा? क्योंकि ये वेस्ट है तो ग्रिड नॉर्थ कहाँ आएगा? इसके बाएं आएगा। ईस्ट वाला दाहिने जाएगा और वेस्ट वाला बाएं जाएगा। तो ट्रू नॉर्थ से और ग्रिड नॉर्थ ये हो गया ए ओ सी, कितना है ये? तीन डिग्री। तो एम बी दे रखा है, एम बी कहाँ से नापी जाएगी आपकी मैग्नेटिक Bearing? मैग्नेटिक नॉर्थ से, यहाँ से। ये आपका मैग्नेटिक नॉर्थ है क्योंकि यहाँ पर एम बी दे रखी है और ये मैग्नेटिक नॉर्थ से नापी जाएगी। तो यहाँ से यहाँ तक की जो Bearing है वो 160 डिग्री है, 160 डिग्री। तो क्या निकालना था आपको? ट्रू Bearing और ग्रिड Bearing। अभी आपको ट्रू Bearing निकालना है जब, तो ट्रू Bearing कहाँ से कहाँ तक की होगी? यहाँ से लेके और यहाँ तक की Bearing ट्रू Bearing होगी, ये वाली Bearing टी बी होगी, क्योंकि यहाँ से ऑब्जेक्ट से लेके ट्रू नॉर्थ तक की Bearing ट्रू Bearing होगी। अभी आपको पता है कि यहाँ से यहाँ तक ये 160 है। अगर इस 160 में 2 डिग्री 15 मिनट हम ऐड कर देते हैं, क्योंकि हमें यहाँ से यहाँ पता है 160 डिग्री है और हमें जाना है यहाँ से यहाँ तक, तो ये 2 डिग्री 15 मिनट इसमें क्या होगा? ऐड होगा। तो हमारी क्या निकल के आ जाएगी? टी बी निकल के आ जाएगी ट्रू नॉर्थ से। तो टी बी क्या होगी? 160 डिग्री प्लस 2 डिग्री 15 मिनट, यानी कि एक सौ बासठ डिग्री 15 मिनट। तो यहाँ पे लिख देना है टी बी बराबर होगा 160 क्या है? एम बी प्लस 2 डिग्री 15 मिनट क्या है? एम बी। तो यहाँ से टी बी हमें पता चल गया, यहाँ तक की जो Bearing आई वो कितनी आई? एक सौ बासठ डिग्री 15 मिनट। अभी हमें निकालनी ग्रिड Bearing, जो कि ग्रिड नॉर्थ से नापी जाएगी। ग्रिड Bearing निकालनी है तो ग्रिड नॉर्थ से नापी जाएगी, तो जी बी, जी बी क्या होगी? अभी हमें यहाँ तक पता चल गया कि एक सौ बासठ डिग्री 15 मिनट है। अगर इसमें हम 3 डिग्री और ऐड कर देते हैं तो हम यहाँ तक पहुँच जाएंगे ग्रिड नॉर्थ तक, यानी कि 162 डिग्री 15 मिनट प्लस ये 3 डिग्री, यानी कि एक सौ बासठ और तीन, एक सौ पैंसठ डिग्री 15 मिनट, यही इसका आंसर हो गया, यानी कि जी बी। अब यहाँ पे लिख देना है जी बी बराबर एक सौ बासठ पंद्रह क्या आया हमारा? टी बी, टी बी प्लस ये 3 डिग्री क्या है? ए ओ सी, ए ओ सी। तो यही आपका आंसर होगा। ये आपका जी बी है और ये आपका टी बी है।
अभी क्वेश्चन नंबर सेवन, एक मैप में एम वी एक डिग्री दस मिनट वेस्ट है, मैग्नेटिक वेरिएशन दिया हुआ एक डिग्री दस मिनट वेस्ट, और ए ओ सी दिया हुआ है, एंगल ऑफ कन्वर्जेंस दिया हुआ है दो डिग्री पंद्रह मिनट ईस्ट। यदि इस मैप पर क्षेत्र से इस मैप क्षेत्र में बी स्थान से पिकेट की Bearing कंपास से 100 डिग्री मापी गई है, यानी कंपास से मैग्नेटिक Bearing पड़ी जाती है तो कितनी होगी, 120 डिग्री। तो सभी Bearing याद करो, सभी Bearing कौन कौन सी होंगी इसकी, एक तो ग्रिड Bearing होगी और एक ट्रू Bearing होगी, यानी मैग्नेटिक Bearing ऑलरेडी हमें दे रखी है, तो इसमें कौन सी निकलेगी, एक तो ट्रू Bearing और एक ग्रिड Bearing। अब इसका डायग्राम बना लेते हैं। मैग्नेटिक वेरिएशन क्या होता है, मैंने फर्स्ट में बताया, मैग्नेटिक वेरिएशन होता है ट्रू नॉर्थ से मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच। तो यहाँ पे ट्रू नॉर्थ बिल्कुल सीधा रहेगा, मैग्नेटिक नॉर्थ है वो तो या तो दाएँ जाएगा या बाएँ जाएगा। अब यहाँ पे वेस्ट दे रखा है तो वेस्ट का मतलब बाएँ। ट्रू नॉर्थ से और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं हम, एम बी बोलते हैं। कितना रहेगा ये, एक डिग्री दस मिनट है। ये वेस्ट की साइड रहेगा क्योंकि वेस्ट दिया हुआ है। ए ओ सी क्या होता है, ट्रू नॉर्थ से ग्रिड नॉर्थ। ए ओ सी मैंने फर्स्ट में बताया था, ट्रू नॉर्थ से ग्रिड नॉर्थ होता है। तो ट्रू नॉर्थ ऑलरेडी हमें दे रखा है, क्या चाहिए हमें, ग्रिड नॉर्थ, और ये ईस्ट में है तो ये दाहिनी साइड होगा। ट्रू नॉर्थ से जो ग्रिड नॉर्थ होगा वो दाहिने साइड होगा। ये कितना दे रखा है आपको, दो डिग्री पंद्रह मिनट। अभी एम बी दे रखी है हमें 120 डिग्री, तो एम बी 120 डिग्री कहाँ से नापी जाएगी, मैग्नेटिक नॉर्थ से, यहाँ से एम बी दे रखी है जो मैग्नेटिक नॉर्थ से नापी जाएगी। तो यहाँ से यहाँ तक की जो डिग्री होगी कितनी होगी, वो 120 डिग्री। अभी निकालना क्या है आपको, टी बी और जी बी। हमें ट्रू Bearing और ग्रिड Bearing फाइंड करनी है। तो ट्रू Bearing क्या हो जाएगी यहाँ से, ट्रू Bearing हमें यहाँ से चाहिए, इस पॉइंट से लेके यहाँ से लेके और यहाँ तक की Bearing चाहिए। हमें पता है टोटल 120 है, यहाँ से यहाँ तक लेके 120 है। अगर इसमें से ये चीज़ माइनस कर दें तो यहाँ से लेके यहाँ तक पता चल जाएगा। तो 120 ये टोटल है, 120 में से एक डिग्री 10 मिनट माइनस कर देते हैं तो यहाँ से Bearing पता चल जाएगी, जो कि हमारी क्या होगी, टीबी। तो इसको 120 डिग्री में से माइनस कर देते हैं एक डिग्री और 10 मिनट। अभी वो माइनस करने के लिए बताया था मैंने कि 120 को क्या लिख सकते हैं, 119 डिग्री और 60 मिनट। इसमें से एक डिग्री 10 मिनट माइनस करना है, तो 60 में से 10 गया तो 50 और 119 में से एक गया तो 118 डिग्री। तो 118 डिग्री 50 मिनट क्या होगी आपकी, टीबी होगी। 118 डिग्री 50 मिनट क्या निकल के आएगी, टीबी। तो यहाँ पे लिख देना है टीबी बराबर है 120 किसके बराबर है, एमबी के बराबर है। तो एमबी माइनस एक डिग्री 10 मिनट किसके बराबर है, एमबी के बराबर है। ये हमें ऑलरेडी दे रखा था।
तो आपकी टीवी निकल के आई कितनी? 118 डिग्री 50 मिनट। अभी आपको क्या चाहिए? जीबी, ग्रिड Bearing चाहिए, क्योंकि ग्रिड Bearing निकालनी। तो ग्रिड Bearing कहाँ से निकलेगी? ग्रिड Bearing यहाँ से लेके और यहाँ तक की Bearing जो होगी ग्रिड Bearing होगी। अभी आपको यहाँ तक पता चल गया कि ट्रू Bearing कितनी है। यहाँ से यहाँ तक की जो Bearing है वो 118 डिग्री 50 मिनट आई, यानी कि ये वाली जो Bearing आई 118 डिग्री 50 मिनट आई। अगर इसमें से 2 डिग्री 15 मिनट माइनस कर देते हैं इतना हिस्सा, तो क्या है हमारा ये जीबी निकल जाएगी ग्रिड Bearing. तो ग्रिड Bearing क्या होगी? 118 डिग्री 50 मिनट में से माइनस कर देते हैं 2 डिग्री और 15 मिनट, तो कितना होगा ये? 118 में से 2 गया तो 116 डिग्री और 50 में से 15 गया तो कितना बचा? 35 मिनट। तो आपकी जो जीबी आई 116 डिग्री 35 मिनट, यही इसका आंसर होगा। बाद में आप लिख लिख भी सकते हो कि जीबी जो 118 और 50 क्या है आपका, टीबी निकल के आई थी, टीबी माइनस दो डिग्री पंद्रह मिनट क्या है आपका एओसी। अभी क्वेश्चन नंबर आठ, एक मैप में मैग्नेटिक वेरिएशन दो तीन डिग्री पच्चीस मिनट ईस्ट है। मैग्नेटिक वेरिएशन दिया है तीन डिग्री पच्चीस मिनट ईस्ट है और एओसी एंगल ऑफ कन्वर्जेंस कितना दिया, दो डिग्री पच्चीस मिनट वेस्ट है। इस इलाके में एक पोस्ट से क्ले की कंपास Bearing 135 डिग्री मापी गई है। इसके सभी Bearing ज्ञात करो यदि इस स्थान का लोकल मैग्नेटिक अट्रैक्शन क्या है, एक डिग्री पैंतीस मिनट ईस्ट है। अभी यहाँ पर लोकल मैग्नेटिक अट्रैक्शन दिया है तो ये क्या बन जाएगी, कंपास Bearing बन जाएगी। क्या बन जाएगी, कंपास Bearing, जो कि आपकी 135 डिग्री है। एलएमए कितना दिया है, लोकल मैग्नेटिक अट्रैक्शन एक डिग्री पैंतीस मिनट ईस्ट है। तो सभी Bearing ज्ञात करो, तो इसमें हमें सभी Bearing यानी कि मैग्नेटिक Bearing, ग्रिड Bearing और ट्रू Bearing, तीनों Bearing ज्ञात करनी है। अब इसका देख लेते हैं मैग्नेटिक वेरिएशन क्या होता है, ट्रू नॉर्थ से लेके और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच की दूरी, जो कि हमारा ईस्ट दे रखा है तो क्या होगा, दाहिने होगा। ट्रू नॉर्थ से और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक वेरिएशन। कितना है ये, तीन डिग्री पच्चीस मिनट।
इसका डायग्राम ये। अभी एओसी को देख लेते हैं। एओसी क्या होता है? ट्रू नॉर्थ से और ग्रिड नॉर्थ के बीच की दूरी। ट्रू नॉर्थ हमें दे रखा है, ग्रिड नॉर्थ कहाँ रहेगा हमारा? बाएं रहेगा, क्योंकि अब वेस्ट दे रखा है। तो ट्रू नॉर्थ से और ग्रिड नॉर्थ के बीच की दूरी ये रहेगा एओसी, जो कितना है हमारा? दो डिग्री और पच्चीस मिनट। अभी दिया हुआ है इसने L M A. L M A ध्यान रखना हमेशा एम एन से नापा जाएगा, जी एन और टी एन से इसका कोई लेना देना नहीं है। जो लोकल मैग्नेटिक अट्रैक्शन है वो मैग्नेटिक नॉर्थ से लिया जाएगा। अगर ये ईस्ट है तो ये दाहिने रहेगा यहाँ से, अगर वेस्ट है तो यहाँ से बाएं रहेगा। अब ये क्या है? ईस्ट है तो मैग्नेटिक नॉर्थ से रहेगा ईस्ट साइड में, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है? एक डिग्री पैंतीस मिनट। ईस्ट है तो यहाँ लगाया। और ये कौन सा नॉर्थ बनेगा? कंपास का नॉर्थ बनेगा, ये कंपास नॉर्थ होगा। और कंपास Bearing कितनी दी हुई है? 135 डिग्री। यानी जो कंपास Bearing कहाँ से नापी जाएगी? ये कंपास Bearing है तो ये कंपास नॉर्थ से नापी जाएगी, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक की जो Bearing है कितनी है? 135 डिग्री, ये हमें दी हुई है। तो यहाँ से मैग्नेटिक Bearing निकाल सकते हैं हम। यहाँ से यहाँ हमें 135 दिया है और मैग्नेटिक Bearing होगी वो कहाँ से होगी? यहाँ से लेके और यहाँ तक की Bearing होगी, ये मैग्नेटिक Bearing होगी। तो यहाँ से यहाँ हमें 135 दिया है, अगर इसमें हम एक डिग्री पैंतीस मिनट ऐड कर देते हैं, जोड़ देते हैं, तो हम मैग्नेटिक Bearing क्या है निकाल सकते हैं। तो मैग्नेटिक Bearing क्या होगी यहाँ से? एम बी। एम बी क्या हो जाएगी? 135 डिग्री में अगर हम प्लस कर देते हैं एक डिग्री पैंतीस मिनट तो कितना हो जाएगा? 136 डिग्री और 35 मिनट। ये आपकी हो जाएगी एम बी। ये क्या हो जाएगी आपकी एम बी। तो यहाँ लिख सकते हैं हम एम बी बराबर 135 डिग्री क्या है हमारा सी बी प्लस एक डिग्री पैंतीस मिनट क्या है एल एम ए। तो यहाँ एल एम ए ये होगी आपकी मैग्नेटिक Bearing. अभी मैग्नेटिक Bearing के बाद हम ट्रू Bearing निकाल सकते हैं। अभी इसका हमें पता चल गया कि मैग्नेटिक Bearing तक जो हमारी Bearing वो 136 डिग्री 35 मिनट आई। अगर हम 136 डिग्री 35 मिनट में, यानी यहाँ से यहाँ तक हमें पता चल गया कि 136 डिग्री 35 मिनट है ये, अगर इसमें हम 3 डिग्री 25 मिनट हम ऐड कर देते तो हम कहाँ यहाँ तक पहुँच सकते हैं, यहाँ तक ट्रू Bearing तक। तो इसका मतलब 136 डिग्री 35 मिनट में अगर हम 3 डिग्री और 25 मिनट ऐड कर देते तो क्या निकल के आ जाएगा हमारा टीबी, यानी कि ट्रू Bearing. तो कितना हो जाएगा ये 136 और 3 एक सौ उनतालीस और 35 और 25 कितना हो जाएगा आपका 60, 30 और 20 50 60, 136 और 3 एक सौ उनतालीस डिग्री और एक डिग्री ये मिलके हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा 140 डिग्री। ये आपका हो जाएगा ट्रू Bearing. तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं 136 डिग्री 35 मिनट किसके बराबर है, एम बी के बराबर है। तो यहाँ पे एम बी प्लस तीन डिग्री 25 मिनट किसके बराबर है, एम वी के बराबर। तो ये आपका यहाँ से टी बी निकल के आ जाएगा, ये आपका टी बी होगा।
अभी क्या है, ग्रिड Bearing निकालनी है, तो जी बी क्या होगा, जी बी यहाँ पे निकाल देते हैं। जी बी क्या होगा हमें, अभी ट्रू Bearing हमें पता चल गया कि यहाँ से और यहाँ तक की जो हमारी Bearing है वो 140 डिग्री है। अगर इस 140 में हम 2 डिग्री 25 मिनट ऐड कर देते तो हम यहाँ तक पहुँच जाएंगे फिर, यानी कि 140 डिग्री प्लस 2 डिग्री 25 मिनट, 2 डिग्री 25 मिनट कितना हो जाएगा, 140 और 2 142 डिग्री 25 मिनट, ये आपकी हो जाएगी जीबी यानी कि ग्रिड Bearing. तो यहाँ लिख सकते हैं हम जीबी बराबर 140 किसके बराबर है, 140 हमारा है टीबी, ये टीबी बराबर किसके, 140 के है, तो यहाँ टीबी लिखो प्लस 2 डिग्री 25 मिनट किसके बराबर है, एओसी के, तो यहाँ पे क्या लिख देना है, एओसी। तो यही इसकी जीबी होगी, यानी ग्रिड Bearing कितने हैं, 142 डिग्री और 25 minute. Next question number 9, magnetic bearing दी हुई है 349 यानी तीन सौ उनचास डिग्री, एओसी दिया हुआ है 3 डिग्री 15 मिनट, एमवी दिया हुआ है 1 डिग्री 45 मिनट, तो जीबी और टीबी निकालनी है। इस क्वेश्चन में दिया हुआ था कि एक स्थान से हम दूसरे स्थान की ओर देखते हैं और हम दूसरे स्थान से फर्स्ट स्थान की ओर देखेंगे तो वो उसकी बैक Bearing हो जाएगी, यानी किसी दूसरे स्थान से अपनी तरफ की Bearing जो है एक तीन सौ उनतालीस डिग्री है। सपोज एक पॉइंट ये था, ये एक पॉइंट ये, अगर यहाँ से इस तरफ की जो Bearing है वो 349 डिग्री है, तो हमें पूछा है कि इस स्थान से इस स्थान की Bearing बताओ, तो क्या हो जाएगी, बैक Bearing हो जाएगी। अभी इसमें दिया हुआ एओसी, तो आपको पता है एओसी क्या होता है, ट्रू नॉर्थ से लेके और ग्रिड नॉर्थ के बीच की दूरी। हम एओसी इसकी बात कर रहे हैं, एओसी 3 डिग्री 15 मिनट है यहाँ पे, एओसी 3 डिग्री 15 मिनट क्या दे रखा है यहाँ पे, ईस्ट दे रखा है, ये ईस्ट है, तो यहाँ पे ईस्ट का मतलब ये दाहिने साइड होगा ट्रू नॉर्थ से लेके और ग्रिड नॉर्थ के बीच की दूरी, तो ये कितना दे रखा है, 3 डिग्री और 15 मिनट। तो ये एओसी का डायग्राम है। अभी एमवी देख लेते हैं, एमवी क्या होती है, ट्रू नॉर्थ से मैग्नेटिक नॉर्थ, तो ट्रू नॉर्थ हमें ऑलरेडी दे रखा है, तो हमें क्या चाहिए, मैग्नेटिक नॉर्थ, जो कि आपके बाएं साइड होगा क्योंकि ये वेस्ट है, तो ये होगा आपका मैग्नेटिक नॉर्थ, जो कितना दे रखा है आपको, 1 डिग्री 45 मिनट। अभी आपको दी हुई है मैग्नेटिक Bearing, तो मैग्नेटिक Bearing कहाँ से नापी जाएगी, मैग्नेटिक नॉर्थ से, मैग्नेटिक नॉर्थ से। 349 है, कोई नहीं, हम यहाँ पे ले लेते हैं इसको, यहाँ से यहाँ तक की Bearing, Bearing माना आपने 349 डिग्री है, वैसे इधर आएगी ये 349, लेकिन यहाँ पे ले लेते हैं। तो आपकी जो मैग्नेटिक Bearing है वो कितनी है, 349 डिग्री।
तो आपको क्या निकालनी है? ट्रू Bearing और ग्रिड Bearing, फिर उसकी बैक Bearing निकालेंगे। अभी यहाँ से ट्रू Bearing क्या निकल के आएगी? ट्रू Bearing ये टोटल था 349, इसमें से अगर हम एक डिग्री 45 मिनट माइनस कर देते हैं, यानी कि 349 डिग्री में से एक डिग्री 45 मिनट क्या करना है, माइनस करना, तो हमारी टीबी निकल के आ जाएगी। तो कितनी होगी ये, इसको लिख सकते हैं हम 349 डिग्री और 60 मिनट। तीन सौ उनचास को क्या लिख सकते हैं, 348 डिग्री और 60 मिनट। इसमें से एक डिग्री 45 मिनट माइनस करना था, यहाँ से पाँच, यहाँ से पाँच बचा एक और यहाँ से बचा तीन सौ सैंतालीस डिग्री पंद्रह मिनट। तो ये कितना है, तीन सौ सैंतालीस डिग्री पंद्रह मिनट। आपका टीबी जो होगा वो कितना होगा, तीन सौ सैंतालीस डिग्री पंद्रह मिनट। यहाँ पे लिख से लिख भी सकते हैं टीबी बराबर तीन सौ उनचास क्या है आपका एम बी माइनस एक डिग्री पैंतालीस मिनट क्या है एम वी। तो यहाँ पे आप एम वी लिख सकते हो। ये आपका टीबी निकल के आया। अभी टीबी निकल के आया, हमें पता चल गया कि यहाँ से यहाँ तक की जो Bearing है, यानी कि इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक की जो Bearing है वो तीन सौ सैंतालीस डिग्री पंद्रह मिनट है। अगर हमें जीबी निकालनी हो तो यहाँ से यहाँ तक की निकलेगी, तो ये तीन सौ सैंतालीस डिग्री पंद्रह मिनट है, इसमें से तीन डिग्री पंद्रह मिनट माइनस कर देते हैं तो हमारी क्या निकल के आ जाएगी, जीबी, यानी कि ग्रिड Bearing, जो कि ग्रिड नॉर्थ से नापी जाती है। तो जीबी क्या हो जाएगी, तीन सौ सैंतालीस डिग्री पंद्रह मिनट में से माइनस कर देते हैं तीन डिग्री पंद्रह मिनट, तो कितना बचेगा, तीन सौ सैंतालीस में से तीन गया तो तीन सौ चवालीस डिग्री और पंद्रह में से पंद्रह गया तो जीरो। तो आपकी जो जीबी निकल के आई यहाँ से ग्रिड Bearing आई वो तीन सौ चवालीस डिग्री निकल के आई। तो यहाँ पे लिख सकते हैं जीबी बराबर तीन सौ सैंतालीस डिग्री पंद्रह मिनट किसके बराबर है, टीबी के बराबर, माइनस तीन डिग्री पंद्रह मिनट किसके बराबर है, एओसी के बराबर। एओसी तीन डिग्री पंद्रह मिनट है, तो यहाँ क्या लिख देंगे, एओसी। अभी आपकी ये टीबी और जीबी निकल के आई, अभी हमें चाहिए बैक Bearing इसकी। तो बैक Bearing क्या होगी, T B B true back bearing क्या हो जाएगी, ये तीन सौ सैंतालीस डिग्री पंद्रह मिनट है, इसमें से हम एक सौ अस्सी डिग्री क्या करेंगे, माइनस करेंगे, क्योंकि एक सौ अस्सी से ज़्यादा है। तो यहाँ से बचा पंद्रह और तीन सौ सैंतालीस में से एक सौ अस्सी गया तो क्या बचा सात, आठ छः चौदह दो एक, एक सौ सड़सठ डिग्री पंद्रह मिनट क्या आया इसका ट्रू बैक Bearing, ये इसका आंसर होगा ट्रू बैक Bearing का। अभी ग्रिड बैक Bearing निकाल देते हैं तो तीन सौ चवालीस हमारा जीबी था, यहाँ से ये ग्रिड बैक Bearing निकालते हैं, तीन सौ चवालीस था, तीन सौ चवालीस में से हम एक सौ अस्सी क्या करेंगे, माइनस करेंगे, तो यहाँ से कितना आएगा चार आठ छः चौदह दो एक, ये आएगा एक सौ चौंसठ डिग्री। तो इसका जो ग्रिड बैक Bearing होगा एक सौ चौंसठ डिग्री होगा, ट्रू बैक Bearing कितना होगा एक सौ सड़सठ डिग्री पंद्रह मिनट, यही इसका आंसर होगा।
अभी क्वेश्चन नंबर दस, एक स्थान से दूसरे स्थान की एमबी दी हुई है, मैग्नेटिक Bearing 120 डिग्री है। दूसरे स्थान से पहले स्थान के सभी Bearing ज्ञात करो। एक स्थान से दूसरे स्थान की मैग्नेटिक Bearing दी थी तो दूसरे स्थान से पहले स्थान के सभी Bearing ज्ञात करने, यानी कि बैक Bearing निकालनी है हमें। जबकि मैग्नेटिक वेरिएशन कितना दिया हुआ है, तीन डिग्री दस मिनट ईस्ट है, और एओसी जो दिया हुआ है कितना, चार डिग्री पच्चीस मिनट वेस्ट है। ये हमें क्या दिया हुआ है। <clears throat> तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं एम बी। एम बी क्या होता है, ट्रू नॉर्थ से लेके और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच की दूरी। तो ट्रू नॉर्थ इधर है, मैग्नेटिक नॉर्थ कहाँ आएगा, ईस्ट में, यानी कि इस साइड में। कितना है, तीन डिग्री दस मिनट। एओसी क्या होगा, एंगल ऑफ कन्वर्जेंस, यानी ट्रू नॉर्थ से और ग्रिड नॉर्थ के बीच की दूरी। तो ट्रू नॉर्थ हमें ऑलरेडी दे रखा है, ये रहा। ग्रिड नॉर्थ कहाँ जाएगा, बाएं जाएगा, क्योंकि ये वेस्ट है। तो ग्रिड नॉर्थ कहाँ रहेगा, यहाँ रहेगा। कितना है ये, चार डिग्री पच्चीस मिनट, चार डिग्री पच्चीस मिनट। एम बी दी हुई थी हमें। एम बी क्या होती है हमारी मैग्नेटिक Bearing, जो कि मैग्नेटिक नॉर्थ से नापी जाएगी। मैग्नेटिक Bearing हमेशा मैग्नेटिक नॉर्थ से नापी जाएगी। तो यहाँ से यहाँ तक की जो Bearing है वो 120 डिग्री है। तो क्या निकालना है हमें, ट्रू Bearing निकालनी है, क्योंकि ये तो हमें दे रखी है। तो ट्रू Bearing क्या हो जाएगी, यहाँ से ट्रू Bearing हो जाएगी 120 डिग्री प्लस, अभी ट्रू Bearing ये होगी आपकी मैग्नेटिक Bearing। ट्रू Bearing होगी तो यहाँ से लेके नापी जाएगी इस पॉइंट से, ट्रू नॉर्थ से। तो यहाँ से यहाँ हमें पता है 120 है, हमें यहाँ से यहाँ तक निकालनी थी। तो इसमें तीन डिग्री बीस दस मिनट जो हम ऐड कर देते हैं तो हम यहाँ तक यानी ट्रू Bearing तक पहुँच जाएंगे। तो 120 डिग्री प्लस तीन डिग्री दस मिनट, तो कितना आया है, 123 डिग्री दस मिनट। ये आपकी क्या होगी, टीबी होगी। अब ये टीबी निकल के आएगी, इसे ट्रू बैक बैक Bearing बाद में निकालेंगे। तो टीबी बराबर 120 डिग्री क्या आई, 120 डिग्री एमबी प्लस तीन डिग्री दस मिनट क्या है, एमबी। तो ये आपका टीबी निकल के आई। अभी क्या निकालना है हमें, जीबी निकल के निकालना है। तो टीबी तक हमें पता चल गया कि 123 डिग्री 10 मिनट है, और जीबी निकालने के लिए हमें इतना और ऐड करना पड़ेगा इसमें, यानी कि जीबी इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक निकाली जाएगी, नहीं इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक जो जीबी निकाली जाएगी। अभी हमें यहाँ तक पता चल गया तो जीबी क्या हो जाएगी आपकी, जीबी हो जाएगी 123 डिग्री 10 मिनट। जीबी क्या हो जाएगी, टीबी प्लस चार डिग्री पच्चीस मिनट, चार डिग्री पच्चीस मिनट।
तो जी बी हो जाएगी यहाँ से 123 और चार कितना हो जाएगा? 127 डिग्री 35 मिनट। ये आपका आंसर हो गया। यहाँ लिख सकते हैं जी बी बराबर 123 डिग्री 10 मिनट आपका टी बी है, प्लस चार डिग्री पच्चीस मिनट किसके बराबर है? ए ओ सी के बराबर। तो ये आपका आंसर होगा। अब इसकी क्या निकलेंगे? बैक Bearing निकालनी है। तो बैक Bearing क्या हो जाएगी यहाँ से? ट्रू बैक Bearing, यानी कि 123 डिग्री 10 मिनट में हम क्या 180 डिग्री अब प्लस करेंगे, क्योंकि 180 से कम है। तो कितना हो जाएगा? तीन, आठ और दो दस, तीन, यानी कि 303 डिग्री और 10 मिनट, ये इसका फाइनल आंसर होगा, 303 डिग्री 10 मिनट। इसी प्रकार जीबी में, जीबी भी जब हम निकालेंगे तो 127 डिग्री 35 मिनट में हम 180 डिग्री ऐड करेंगे, तो 35 मिनट 35 मिनट रहेंगे, सात और जीरो सात, आठ और दो दस और ये तीन, तीन सौ सात डिग्री और 35 मिनट क्या आ जाएगी आपकी जीबीबी। ये इसकी ग्रिड बैक Bearing होगी, ये इसका फाइनल आंसर होगा। अब इसका क्वेश्चन नंबर ग्यारह, एक स्थान तिरपन में एक किले की मैग्नेटिक Bearing एक सौ पैंसठ डिग्री थी। इसमें दिया है मैग्नेटिक Bearing 1953 में कितना है? एक सौ पैंसठ डिग्री। उस समय मैग्नेटिक वेरिएशन, यानी कि उस समय यानी कि 1953 की बात कर रहा है, मैग्नेटिक वेरिएशन तीन डिग्री दस मिनट ईस्ट था, जो कि पाँच मिनट प्रतिवर्ष क्या हो रहा है? कम हो रहा है, घट रहा है। और एओसी दिया हुआ है हमें इसमें दो डिग्री पंद्रह मिनट वेस्ट है। तो 1980 में उस स्थान से किले की सभी Bearing ज्ञात करो। तो 1980 में ज्ञात करनी है हमें सभी Bearing. सबसे पहले तो हमें देखना है कि उन्नीस सौ तिरपन और 1980 में कितने साल का अंतर है। तो 1980 माइनस उन्नीस सौ तिरपन जब माइनस करते हैं तो कितना आता है? सत्ताईस साल। कितना आता है? सत्ताईस साल। और एक साल में वो पाँच मिनट घट रहा है, तो सत्ताईस साल में कितना घटा? एक साल में पाँच मिनट घटा, तो सत्ताईस साल में कितना घटा वो? एक सौ पैंतीस मिनट। और एक सौ पैंतीस मिनट को क्या लिख सकते हैं हम? दो डिग्री और पंद्रह मिनट, क्योंकि दो डिग्री में एक सौ बीस मिनट और पंद्रह मिनट एक सौ पैंतीस। अभी हमें पता चल गया कि जो ये घटा वो दो डिग्री पंद्रह मिनट घटा। अब इसका डायग्राम बना लेते हैं। अब यहाँ से देख लेते हैं एम वी। एम वी क्या होता है आपका? ट्रू नॉर्थ से, ट्रू नॉर्थ से और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच की दूरी। तो ट्रू नॉर्थ से मैग्नेटिक नॉर्थ यहाँ रहेगा उन्नीस सौ तिरपन में, 1953 में कितना आए? तीन डिग्री दस मिनट। ए ओ सी कितना दिया हुआ है? दो डिग्री पंद्रह मिनट वेस्ट, यानी कि इस तरफ दिया हो ए ओ सी, ट्रू नॉर्थ से और ग्रिड नॉर्थ के बीच की दूरी इस साइड में दो डिग्री और पंद्रह मिनट। ये इसका, ये इसका। एम बी दी हुई है उन्नीस सौ तिरपन में एक सौ पैंसठ डिग्री, यानी मैग्नेटिक Bearing एक सौ पैंसठ डिग्री है। किसमें? उन्नीस सौ तिरपन में। अभी बोल रहा है कि ये जो है दो डिग्री पंद्रह मिनट घट रहा है, तो घटेगा तो दो डिग्री पंद्रह मिनट यहाँ से इस साइड में जाएगा, क्योंकि इस साइड में जाएगा नहीं, घटेगा तो इस साइड में जाएगा कि दो डिग्री, मैं इसको थोड़ा बड़ा बना देता हूँ, यानी कि मैग्नेटिक Bearing 1980 में कहाँ जाएगी, घट के यहाँ पे आ जाएगी, दो डिग्री पंद्रह मिनट क्या हो जाएगा, घट जाएगा, घट कर ही कहाँ जाएगा, इधर आ जाएगा। तो सबसे पहले हमें किसमें क्या ज्ञात करना है, सबसे पहले क्या ज्ञात करना है इसमें हमें मैग्नेटिक Bearing ज्ञात करनी है 1980 की, यानी कि एम बी ज्ञात करनी है 1980 की। अभी देखो ये मैग्नेटिक Bearing थी आपकी उन्नीस सौ तिरपन में, उन्नीस सौ तिरपन में एक सौ पैंसठ थी, तो 1980 में कितना हो जाएगा ये, अगर इसमें हम 1980 में यहाँ से नापी जाएगी, ये यहाँ से लेके यहाँ तक, क्योंकि 1980 की लाइन ये है, अगर इसमें ये हिस्सा हम ऐड कर देते हैं यानी कि दो डिग्री पंद्रह मिनट, यानी कि एक सौ पैंसठ डिग्री में हम दो डिग्री पंद्रह मिनट ऐड कर देते हैं तो एम बी उन्नीस सौ नब्बे की निकल के आ जाएगी, 1980 की, तो कितना हो जाएगा 167 डिग्री और पंद्रह मिनट। ये इसकी एम बी जो होगी वो 1980 की होगी। अभी देखो यहाँ से लेके यहाँ तक ये तीन, तीन डिग्री दस मिनट था और ये दो डिग्री पंद्रह मिनट, तो ये कितना बचेगा, ये वाला टोटल तीन डिग्री दस मिनट है, इसमें से हम अगर इसको माइनस कर देते हैं यानी कि तीन डिग्री दस मिनट में से हम दो डिग्री पंद्रह मिनट माइनस कर देते हैं तो ये हिस्सा निकल के आएगा। इसको घटाने के लिए क्या करेंगे, वही तरतीब अपनानी है कि इसको दो डिग्री लिखना है और साठ मिनट लिखना है, साठ और दस सत्तर मिनट हो जाएगा ये, और इसमें से फिर दो डिग्री पंद्रह मिनट आप आराम से माइनस कर सकते हैं, तो कितना बचेगा ये पचपन मिनट। तो ये यहाँ से ऐसे पचपन मिनट निकल के आया। अभी आपको पता चल गया कि मैग्नेटिक Bearing जो 1980 में आई वो 167 डिग्री 15 मिनट आई, यानी एक सौ सड़सठ डिग्री 15 मिनट यहाँ तक निकल के आई। अगर हमें टीबी निकालनी है तो ये हिस्सा इसमें क्या होगा, ऐड होगा, यानी कि अगर आपको टीबी निकालनी है तो एक सौ सड़सठ डिग्री 15 मिनट में आपने ऐड करना है 55 मिनट, तो ये कितना हो जाएगा, एक सौ सड़सठ डिग्री 15 मिनट में कितना हो जाएगा, एक सौ सड़सठ, ये हो जाएगा एक सौ अड़सठ डिग्री और 10 मिनट, क्योंकि 55 और 15 कितना हो जाता है, 70 हो जाता है, तो एक सत्तर में जो 60 डिग्री 60 मिनट है उसका एक डिग्री हो जाएगा, यानी एक सौ अड़सठ डिग्री 10 मिनट। तो यहाँ लिख सकते हैं टी बी बराबर एम बी उन्नीस सौ अस्सी की थी ये, प्लस पचपन क्या है ये, ये जो इसमें से टी एन और एम बी के बीच की दूरी है ये पचपन है, इसका जो होगा ये आपकी टी बी निकल के आएगी। अभी इसके बाद इसकी जी बी निकाल लेते हैं। जी बी अभी हमें टी बी तक पता चल गया कि ये एक सौ अड़सठ डिग्री और दस मिनट है। अगर इसमें हम दो डिग्री पंद्रह मिनट ऐड कर देते तो हमारी जी भी निकल जाएगी, यानी यहाँ से यहाँ तक ग्रिड Bearing. तो दो डिग्री पंद्रह मिनट इसमें ऐड कर देना है तो कितना हो जाएगा ये? एक सौ अड़सठ प्लस दो, एक सौ सत्तर डिग्री और दस और पंद्रह पच्चीस मिनट, यानी एक सौ सत्तर डिग्री पच्चीस मिनट इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बारह ए ओ सी दिया हुआ है। ए ओ सी क्या होता है? ट्रू नॉर्थ से और ग्रिड नॉर्थ, तो ग्रिड नॉर्थ कहाँ जाएगा हमारा? वेस्ट में, तो बाएँ जाएगा। ये तीन डिग्री वेस्ट दिया हुआ है। एम वी क्या दिया, एम वी क्या होता है? ट्रू नॉर्थ से और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच की दूरी, तो ट्रू नॉर्थ से और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच की दूरी ये कितना दिया हुआ है आपका? चार डिग्री। ये आपका ईस्ट है। इसमें आई सी ई दिया हुआ है पाँच डिग्री ईस्ट, तो आई सी आपका यहाँ से नापा जाएगा, यहाँ से लेके यहाँ तक ये पाँच डिग्री, ये कंपास नॉर्थ हो जाएगा पाँच डिग्री। और आपका कंपास Bearing दिया हुआ है एक सौ साठ डिग्री, यानी कि ये आपकी एक सौ साठ डिग्री है, तो कंपास Bearing कंपास नॉर्थ से नापी जाएगी। तो यहाँ से हम एम बी निकाल सकते हैं। एम बी क्या हो जाएगी? एक सौ साठ डिग्री प्लस ये पाँच डिग्री, यानी कि एक सौ पैंसठ डिग्री, इसको लिख सकते हैं हम। इसके बाद टी बी हो जाएगी हमारी। टी बी क्या होगी? यहाँ से पता चल गया हमें ये एक सौ पैंसठ डिग्री है, अगर इसमें हम चार डिग्री ऐड कर देते तो यहाँ तक निकल जाएगा ये, तो एक सौ पैंसठ डिग्री प्लस चार डिग्री कितना हो जाएगा? वन सिक्सटी नाइन डिग्री। इसी प्रकार से जी बी ग्रिड Bearing, अभी आपको पता चल गया कि टी बी तक कितना निकल के आया था ये एक सौ वन सिक्सटी नाइन, तो वन सिक्सटी नाइन में तीन डिग्री और ऐड कर देना है, तो कितना हो जाएगा? वन सेवेंटी टू डिग्री। ये इसका आंसर होगा। इसके यहाँ लिख सकते हैं ये जी बी हो जाएगा टी बी, टी बी है ना, ये टी बी प्लस तीन डिग्री क्या है आपका ए ओ सी, यहाँ लिख लेना, आपको पता है। इस प्रकार से इसका आंसर हो जाएगा। अब इसका last bearing, last question, M V दिया हुआ है दो डिग्री पच्चीस मिनट ईस्ट। एम वी होता है ट्रू नॉर्थ से और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच की दूरी, तो ट्रू नॉर्थ से मैग्नेटिक नॉर्थ कितना है? दो डिग्री पच्चीस मिनट, तो यहाँ से यहाँ तक कितना होगा? दो डिग्री पच्चीस मिनट। ए ओ सी दिया हुआ है आपको एक डिग्री पच्चीस मिनट ईस्ट, तो ए ओ सी यहाँ पे आएगा ट्रू नॉर्थ से और ग्रिड नॉर्थ के बीच की दूरी, तो ये यहाँ पे आएगा ए ओ सी कितना? एक डिग्री पच्चीस मिनट। जी बी दी हुआ दिया हुआ है आपको दो सौ पंद्रह डिग्री, तो जी बी यहाँ से नापा जाएगा ग्रिड नॉर्थ से दो सौ पंद्रह डिग्री। तो सभी बैक Bearing निकालो। तो सबसे पहले क्या निकाल देते हैं हम यहाँ से? टी बी निकाल देते हैं। टी बी कहाँ से नापी जाएगी? यहाँ से यहाँ तक की नापी जाएगी, यहाँ से यहाँ तक की। यहाँ से यहाँ तक पता है हमें दो सौ पंद्रह है, यहाँ से यहाँ तक निकालना है तो इसमें ये हिस्सा ऐड होगा, यानी कि टी बी क्या हो जाएगी? दो सौ पंद्रह डिग्री प्लस ये एक डिग्री पच्चीस मिनट।
यानी कि 216 डिग्री 25 मिनट, ये आपकी टी बी होगी। टी बी के बाद इसमें से एम बी निकाल देते हैं। एम बी क्या होगी? यहाँ से नापी जाएगी एम बी, यहाँ से यहाँ तक की। अभी आपको टी बी पता है और इसमें से अगर हम ये हिस्सा माइनस कर देते हैं, यानी दो डिग्री पच्चीस मिनट, तो क्या निकल के आ जाएगी? एम बी, यानी कि 216 डिग्री 25 मिनट इसमें से माइनस कर देते हैं दो डिग्री पच्चीस मिनट, तो कितना आएगा? 214 डिग्री। ये इसका आंसर होगा। अभी ग्रिड बैक Bearing निकालनी है तो इसमें से 180 माइनस कर देना है और इसमें से भी 180 माइनस कर देना, वही आपका आंसर होगा।